हाय फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारी क्लास का सोलहवां दिन है। तो आज की वीडियो में हम आपको पहले सिंपल plazo बनाना बताएंगे, जिसके लिए हमें इंच टेप चाहिए, एक मार्कर चाहिए, सीजर चाहिए और हमको एक स्केल चाहिए और चार्ट पेपर चाहिए। देखिए, सबसे पहले हम आपको चार्ट पेपर पे कटिंग बताएंगे, क्योंकि चार्ट पेपर पे सबसे इजी रहता है। मैं आपको दो तरीके से बताऊंगी। अगर देखिए, जैसे मान लीजिए हम कपड़े पे कटिंग करेंगे तो हमें कपड़े को चार तह में रखना होगा। वो किस तरीके से, ये देखिए मैंने एक तह में रखा, ठीक है। अब ये एक तह में है, अभी हम इसको चार तह में कर देंगे, यानी कि अभी ये हो गया हमारा चार फोल्ड में कपड़ा, चार फोल्ड में हो गया है।
मम्मी ये शुरू है।
अभी देखिए, जैसे यहाँ से हम अपना निशान लगाएंगे, ये किसका निशान है, ये हो गया हमारा मार्जिन का, जिसे नीचे फोल्ड करेंगे, इसे सीधा करके और हम एक निशान लगाएंगे बेल्ट के लिए।
आपकी नाक वो बाल आ रहे हैं।
अगर कपड़ा आड़ा टेढ़ा है तो उसको पहले हम सीधा करते हैं, आपको भी सेम करना है।
हम्म, बस आपके हाथ आ रहे हैं।
अब ये हो गया हमारा क्रॉच एरिया का, यानी कि आसन का निशान, ठीक है। अभी हमें क्या करना है, अभी यहाँ से ले जाके और ऐसे मिला देना है। तो इसमें से मेरे दो पल्ले निकलेंगे, क्योंकि मैं आपको सिंगल पेपर पे बताऊंगी तो इसलिए मैं थोड़ा सा आइडिया दे रही हूँ कि जब कपड़े पे कटिंग करते हैं तो कैसे कपड़ा रखते हैं हम। तो अब इसको हम सेम कटिंग कर देंगे और फिर चार्ट पेपर पे आपको पूरी मार्किंग बताएंगे हम। आप वीडियो में बने रहिएगा, अगर पसंद आती है तो साथ के साथ लाइक कर दीजिएगा। तो देखिए यहाँ से अभी हमारे पास ये चार दो पार्ट आ गए हैं, ये देखिए ये हमारे पास दो पार्ट आ गए हैं। ऐसे ही हमें हमारे जब हम कपड़े पे कटिंग करते हैं हमें कपड़े पे मिलते हैं, तो वो मैं आपको कल की वीडियो में पूरा plazo की कटिंग और सिलाई दोनों सिखाऊंगी, बस आप बने रहिए। लेकिन पेपर पे आप थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे तो आपका कपड़ा डायरेक्ट ख़राब नहीं होगा। यही क्लास का मकसद होता है और यही मतलब होता है कि पहले पेपर पे बताएं, उसके बाद आप कपड़े पे बताएं। तो देखिए, जैसे कि मुझे अपना plazo 40 का तैयार करना है, सबसे पहले मैं यहाँ से 2 इंच पे बेल्ट के लिए निशान लगा दूंगी। यहाँ पे देखिए 2 इंच पे ये हमारा होगा बेल्ट के लिए, 1.5 इंच की हमारी बेल्ट होगी, आधा इंच हमने मार्जिन ले लिया है और इसको हम ऐसे सीधा कर देंगे। ये देखिए बिल्कुल इस लाइन को हम सीधा कर देंगे और ये हम 36 कमर का plazo बना रहे हैं, ये ध्यान रखें हम 36 कमर का बना रहे हैं और कितना मार्जिन लेना है हम आपको बहुत सिंपल तरीके से सिखाएंगे। अभी पहले हम निशान लगा लेते हैं अपनी लंबाई का, ऐसे ही आपको करना है। जैसे 40 है हमारी तैयार लंबाई, अब 40 पे हम इसको स्केल को रख के इस तरीके से निशान लगाएंगे, ठीक है। अभी हम जो वो इसमें मोड़ेंगे उसके लिए हम 2 इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लेंगे, जिसे हम नीचे मोड़ देंगे। अगर आपके पास इतना कपड़ा नहीं है तो उसमें आप अलग से पट्टी लगा सकती हैं, वो मैं कपड़े पे समझा दूंगी। तो ये मेरे दोनों मार्जिन हो गए, ये नीचे का हो गया, वो कमर का हो। अब देखिए, अब अपनी हम हिप का चौथा हिस्सा लेंगे। जैसे कि हमारा हिप साइज है 36, ठीक है। जब 36 का हम चौथा हिस्सा करते हैं तो कितना आता है, 9 इंच। अब 9 में आपको कितनी लूजिंग देनी है, 9 में आपको देनी है 4 इंच की लूजिंग। आपका जितना भी हिप साइज है, जैसे 36 है, ठीक है। अब 36 में कितनी 4 इंच की लूजिंग देनी है आपको। जैसे मान लीजिए आपकी 32 कमर है तो आपको 32 में 32 का चौथा हिस्सा निकाल के उसमें आपको 4 इंच की लूजिंग देनी है। तो हमारा यहाँ से 13 इंच बैठ रहा है टोटल, ठीक है, कपड़ा।
आपको ऐसे ही करना है। अब यहाँ से हम एक लाइन सीधी खींच देंगे जहाँ से हमने आसन के लिए निशान लगाया। मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। अब यहाँ से हम लेंगे ये लाइन को छोड़ के हम आसन लेंगे अपना। तो देखिए आसन का भी हमें चौथा हिस्सा निकालना होता है। तो जैसे हमारे मेजरमेंट में आसन आ रहा है नौ इंच, अब नौ में हम दो इंच ज़्यादा लेंगे तो हम टोटल यहाँ से बारह इंच लेंगे। तो आपका जितना भी चौथा हिस्सा निकल के आ रहा है अपने आसन का भी, उसमें भी आपको दो इंच ज़्यादा लेना है और दो इंच ही आपको ऐसे लेना है ज़्यादा। ये देखिए, और एक ऐसे लाइन बना देंगे जैसे हम आर्म होल के लिए बनाते हैं और ऐसे इस तरीके से। अगर देखिए जो लोग ज़्यादा मतलब जिनको ज़्यादा ये मेजरमेंट समझ में नहीं आता है तो वो पहले सिंपली ऐसे कटिंग करके देखें। ये देखिए, अब यहाँ से आपको मैं दो तरीके बताऊंगी घेरा बढ़ाने के। जैसे मान लीजिए यहाँ पे हम सोलह इंच ले रहे हैं टोटल, नीचे का घेरा होगा जो plazo का होता है। वैसे भी सिंपल plazo है। अब इसको हमें इससे बस ऐसे मिला देना है। ये देखिए, यहाँ से इसको हम सीधा मिला देंगे। आप देख सकती हैं मैंने इसको मिला दिया है। अब यहाँ से हमारा कितना आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है हमारा पंद्रह इंच। और देखिए ये थाई वगैरह का जो पूरा मेजरमेंट होता है वो हम आपको जब स्कर्ट plazo और अम्ब्रेला plazo सिखाएंगे उसमें अच्छे से समझाएंगे। लेकिन देखिए आप बिगनर्स हो तो आपको पहले ये सिंपल चीज़ें सीखनी बहुत ज़रूरी हैं। और ये देखिए दो इंच हमने ले लिया मोड़ने के लिए। अब मैं आपको बताऊंगी, अगर देखिए आपको घेरा ज़्यादा रखना है तो आप इस तरीके से थोड़ा सा बढ़ा दीजिए ऐसे। अगर इसमें ही सिंपल में भी हम घेरा रख सकते हैं अगर हमारे पास कपड़ा बच रहा है तो। कुछ नहीं करना, बस इस कोने से यार तो हल्की सी बस गोलाई देनी होती है ताकि कोना ना निकले। ये देखिए यहाँ से ऐसे ला के बस ऐसे घेरा बढ़ा देते हैं। लेकिन हम इसे इतना ही कट करेंगे यहीं से, क्योंकि हम आपको सिंपल सिखा रहे हैं। देखिए कई लेडीज़ों को ये जो हम बताते हैं ना कि यहाँ से इतना लेना है वहाँ से इतना लेना है, वो समझ में नहीं आता है। तो लेकिन वो उनको इतना तो समझ में आता है कि हमें इंच टेप को ऐसे रखना है। उनको शायद ये कमर का चौथा हिस्सा भी नहीं आता हो, क्योंकि देखो पांच उंगली बराबर नहीं होती हैं, लेकिन मन सबका करता है, लेकिन कुछ समझ में नहीं आता है। लेकिन उनके लिए बहुत ईजी तरीका है। आप अपनी कमर का जितना भी कमर को नापिए, चौथा हिस्सा निकालिए, इंच टेप को चार तह में कीजिए, कितना निकल के आता है उतना ले लीजिए। मतलब हम बहुत सिंपल तरीके से आपको पहले हम पेपर पे बता रहे हैं। यहाँ से बस ऐसे कटिंग करके इसे एक्स्ट्रा पेपर को साइड में रख देंगे। और देखिए कितना इजी है इसे बनाना कि ऊपर हमने निकाल दिया, ये नीचे निकाल दिया, बेल्ट के लिए निकाल दिया, पूरा इसका हो गया। अब कल हम आपको इस कपड़े पे सिखाएंगे पूरा मेजरमेंट के साथ। अभी आप पेपर पे इस तरीके से प्रैक्टिस करें, हम आपको पूरा मेजरमेंट निकालना बताएंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आप सभी का।